नमस्कार दोस्तों, मैं नागेश कुमार कौशिक का आपका KDH Rajasthan में स्वागत है। इस सुजान धरा सुजानगढ़ में इस वक्त मौजूद है, जो कि हनुमान धरा के नाम से प्रसिद्ध है। बालाजी के प्रसिद्ध धाम यहाँ हर ओर मिलेंगे। यहाँ पर एक तरफ सालासर बालाजी का प्रसिद्ध धाम है, दूसरी तरफ डूंगर बालाजी का और तीसरी तरफ पावोला बालाजी महाराज का। ऐसे प्रसिद्ध हनुमान धरा से आज हम आपको एक विशेष कार्यक्रम दिखाते हैं। हनुमान जी के एक ऐसे मंदिर में हम आपको लेकर चलते हैं जो कि नेशनल हाईवे, जो कि सालासर से सुजानगढ़ के बीच में नेशनल हाईवे रोड है, मींगना गांव है, वहां पर स्थित है। और ये प्रवेश द्वार इस मंदिर का यहाँ पर बनाया गया है। यह मंदिर बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन आस्था जो लोगों की यहाँ पर जुड़ी हुई है वो बहुत बड़ी है। और देखते ही देखते ये मंदिर एक विशाल रूप धारण कर रहा है। आइए ऐसे पवित्र धाम जिसे खेजड़ी वाले बालाजी के नाम से जाना जाता है, उस पवित्र धाम में हम भी चलते हैं और बालाजी महाराज के आपको दर्शन करवाते हैं और अधिक जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ये नेशनल हाईवे है जो कि सालासर से सुजानगढ़ के बीच है और इस हाईवे के बिल्कुल आप देख सकते हैं बिल्कुल नज़दीक ही यह प्रवेश द्वार यहाँ मींगना गांव में बालाजी महाराज के मंदिर का बनाया हुआ है। आज से कुछ दशक वर्षों पूर्व यहाँ पर एक छोटा सा जो गुमटी हम जिसे बोलते हैं राजस्थानी में, खेजड़ी का ये वृक्ष है। खेजड़ी का वृक्ष आप जानते हैं राजस्थान में वैसे भी पूजनीय है और खेजड़ी के वृक्ष के नीचे बालाजी महाराज की एक छोटी सी गुमटी बनाई हुई थी और यह गुमटी अब धीरे धीरे एक विशाल आकार ले रही है। एक विशाल पंडाल यहाँ पर बना दिया गया है, साथ में भगवान शिव का ये मंदिर बना दिया गया है। और सबसे खास बात, अब भगवान श्री राम का राम दरबार का मंदिर भी यहाँ पर निर्माण कार्य जो है शुरू हो चुका है, शिलान्यास हो चुका है और जिसका मुहूर्त रामनवमी के दिन करना भी तय किया गया है। तो ऐसी खास आस्था से जुड़ा हुआ यह मींगना गांव का दृश्य आप देख रहे हैं। मेरे पीछे ये मंदिर आप देख रहे हैं। आइए अंदर चलते हैं, इस मंदिर में हम दर्शन भी करेंगे और इस मंदिर के बनने की कहानी, इसके पीछे की कहानी तक भी हम जाने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से यह मंदिर यहाँ पर बनाया गया और कैसे यह विशाल रूप यहाँ पर ले रहा है। बड़े बड़े कार्यक्रम मैं बताना चाहूँगा कि अलग अलग समय पर जो हनुमान जयंती होते हैं और जो मंदिर की जो प्रतिष्ठा का जो मुहूर्त होता है, उन डेट्स पर विशेष रूप से विशाल कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित होते हैं और दूर दूर से लोग, प्रदेश से अलग अलग हिस्सों से लोग यहाँ पर आते हैं, दर्शन करते हैं। खेजड़ी वाले बालाजी के नाम से यह मंदिर धीरे धीरे इस पूरे प्रदेश में विख्यात हो रहा है। मंदिर के ऊपर हनुमान जी महाराज की लाल ध्वजा लहरा रही है, धर्म ध्वजा लहरा रही है और यह जांटी का वृक्ष, खिजड़ी का वृक्ष और यह मींगना गांव में स्थित खेजड़ी वाले बालाजी का मंदिर। यह है मंदिर का प्रवेश द्वार। मंदिर में प्रवेश करते ही पीपल का विशाल वृक्ष मौजूद है।
और यह मंदिर परिसर जो धीरे धीरे एक विशाल रूप ले रहा है। निर्माण कार्य यहाँ पर लगातार चल रहे हैं। ये भगवान शिव का मंदिर मंदिर के बाईं तरफ, और यह खेजड़ी का वह प्राचीन वृक्ष जिसके नीचे यह मंदिर स्थित है, इसीलिए खेजड़ी वाले बालाजी इस मंदिर को कहा गया है। और ये वो गुमटी जो पुराने समय से यहाँ पर है, और यह आने वाले यात्रियों के लिए यहाँ पर विश्राम गृह भी निर्मित किया गया है। जो यात्री, जो दर्शनार्थी दूर से यहाँ पर आते हैं, उनके विश्राम के लिए, ठहरने के लिए भी व्यवस्था यहाँ पर की गई है। सुंदर यहाँ पर पानी का कुंड बनाया गया है ताकि शुद्ध जल प्राप्त हो सके। यह मंदिर के बाईं तरफ भगवान शिव का शिवालय यहाँ पर बनाया गया है, विशाल मंदिर भगवान शिव का। और भगवान शिव के रुद्र अवतार ही हनुमान जी महाराज को कहा गया है। तो भगवान शिव का मंदिर भी यहाँ पर मौजूद है, शिवालय यहाँ पर मौजूद है। और इस शिवालय में भगवान शिव शिवलिंग स्वरूप में यहाँ विराजित है। सामने नंदीश्वर भगवान की प्रतिमा भगवान शिव माता पार्वती के साथ विराजित है। और लोगों ने यहाँ पर जुड़ करके यहाँ पर दिए देखिए सुंदर शिवालय यहाँ पर बनाया है, जहाँ पर नित्य पूजा के लिए भक्त लोग यहाँ पर आते हैं। और यह है धूणा जहाँ पर नित्य यज्ञ वगैरह किया जाता है। यहाँ पर पुजारी है किशन दास जी स्वामी, जो यहाँ पर पूजा कार्य करते हैं। और अभी भी हनुमान जी महाराज की ज्योत आरती का कार्यक्रम शुरू होने वाला है, जिसकी तैयारी पुजारी किशन दास जी कर रहे हैं। और यह पाया पूजन यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर भगवान श्री राम का राम दरबार का विशाल मंदिर यहाँ पर निर्मित किया जाना है, जिसकी तैयारी यहाँ पर शुरू हो चुकी है। निर्माण कार्य प्रारंभ हो चुका है। और यह मंदिर परिसर में जो मुख्य गर्भगृह है बालाजी महाराज का, जहाँ पर विराजित हैं बालाजी महाराज की सुंदर वो प्रतिमा, जिसका सुंदर श्रृंगार यहाँ पुष्पों के द्वारा किया गया है। जिन लोगों की मन्नतें पूरी होती है वो यहाँ पर चांदी के छत्तर वगैरह चढ़ाते हैं। और अभी भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे छत्तर यहाँ चांदी के चढ़ाए हुए हैं। और विभिन्न देवी देवताओं की प्रतिमाएं भी यहाँ पर विराजित हैं हनुमान जी महाराज के साथ ही। और मंदिर में नित्य यहाँ भक्त हनुमान जी महाराज के दर्शनों के लिए आते रहते हैं। और अभी भी कुछ भक्त यहाँ पर पहुँचे हुए हैं जो सुजानगढ़ और आसपास के गांव के हैं। स्वर्गीय झूमरमल जी गहलोत की पुण्यतिथि में उनके सुपुत्र रामेश्वर लाल जी गहलोत के द्वारा इस मंदिर का निर्माण कार्य करवाया गया है 1977 में। बालाजी महाराज, हनुमान जी महाराज की धरा के रूप में प्रसिद्ध यह सुजानगढ़ की धरती, जहां हर तरफ बालाजी के प्रसिद्ध धाम है और देश भर और बल्कि दुनिया भर से लोग यहाँ हनुमान जी महाराज की दर्शनों के लिए आते हैं, चाहे सालासर बालाजी हो, डूंगर बालाजी हो और चाहे पावोला हनुमान जी महाराज का मंदिर हो। और एक ऐसा ही एक ऐसा ही दिव्य धाम मिंगणा गांव में यहाँ पर स्थित है, जो देखते ही देखते एक छोटा सा पहले मंदिर हुआ करता था खिचड़ी के वृक्ष के नीचे, जिसे हम राजस्थानी भाषा में हम गुमटी कहते हैं। और उस गुमटी से यह धीरे धीरे एक विशाल स्वरूप यहाँ पर ले रहा है। क्योंकि ये खिचड़ी के नीचे बनाया हुआ है, इसलिए खेजड़ी वाले बालाजी के नाम से यह धीरे धीरे प्रसिद्ध हो रहा है। रामेश्वर लाल जी गहलोत मेरे साथ में हैं, जिनके द्वारा इस मंदिर के निर्माण की शुरुआत की गई। उनसे हम जानकारी लेते हैं कि ये मंदिर कितना पुराना है और किस तरह की धार्मिक आस्थाएं यहाँ पर उनकी जुड़ी। तो स्वागत करूंगा रामेश्वर जी, थोड़ा सा आपका संक्षिप्त परिचय जानना चाहूँगा, आप लोग कहाँ से हैं, कौन सा गांव है?
मैं मतलब मेरा गांव पुराना यहाँ मिंगणा गांव है, यहाँ से उठा सुजानगढ़ है और रहने मतलब हमारा कारोबार गुवाहाटी में है। और मेरा छोटा सा पान दुकान था कोई टाइम में, मतलब थोड़ा बहुत। और एक्चुअल के अंदर मंदिर खोलने में कारण ये है कि मैं कहीं के मेरी वाइफ इतनी बीमार रहती थी, मत पूछो, कभी चलते चलते बेहोश हो जाती थी, चार चार घंटा होश नहीं आता था। और एक्चुअल के अंदर उसको कम से कम चार बच्चे अधूरे हुए। फिर उसके बाद में उसका पहले से डूंगर वाले से लगाव था और मैं कभी डूंगर बालाजी जाता नहीं था। तो फिर उसके बाद में एक दिन दर्शा हुआ, बोला यदि आप बीमार रहता है, कम से कम ये बोलता है डूंगर वाले जाओ, लेकिन आप कभी जाते नहीं हैं। तो मैंने सोचा अब आज के बाद में वहीं जाऊंगा और सुबह ही मैंने छपत्तर लेके डूंगर बालाजी चला गया।
आप बालाजी महाराज की तब से भक्त बन गए। यहाँ पर फिर मंदिर यहाँ बनाने का, यहाँ आसपास में इस मिंगणा गांव से आप प्रॉपर हैं, तो यहाँ आपकी ढाणियाँ वगैरह या गांव में मकान खेत वगैरह कुछ है आज भी?
हाँ हाँ, हमारा ढानी है, खेत है और हम लोग वहाँ से इधर से आते थे तो एक हाँ, ये रास्ता मंदिर क्रॉस कर गया।
ये रास्ता है ये।
ये मंदिर है हकीकत में ये कोई साठ पैंसठ सत्तर साल पुराना है। छोटा सा गुमटी मतलब पुराने दा बाप दादा वो लोग स्थापना किया था। फिर उसके बाद में जो पूजा करने वाले तो दोनों ही हो गया, तो मंदिर सात साल तक बंद पड़ा था, कोई आदमी इसके आसपास ही नहीं भटकता था। तब हम लोग गुवाहाटी में थे तो उस टाइम हमारा उतना इनकम नहीं था, मियाँ बीबी थे, तो सात सौ रुपया ला के और मैंने यहाँ पर ये मंदिर छोटा सा ये बनवाया। और फिर उसके बाद में यहाँ पूछा तो ये लोग बोला कि भाई आपके पास क्या, आप कैसे चलाओगे? हम बोला हमको जब खाना मिलेगा तो यहीं अगरबत्ती मिलेगी। और उस दिन का दिन आज का दिन जाते ही हमारा कारोबार धीरे धीरे बढ़ने लग गया। और हर हनुमान जयंती छठ पूर्णिमा का जितना पैसा यहाँ हम लोग प्रोग्राम में लगाते थे पूरा हम लोग मतलब उनके सब मतलब हमारा जो भी है ये डूंगर बालाजी का ही सारा मेहरबानी है, तब हमको ये काम मिला, ये खेजड़ी वाला बालाजी का, और उस दिन से मैं उसका भगत हो गया। मतलब हम लोग का खाली यही मतलब इसमें क्या क्या करना है, मेरा मेन मकसद ज़िंदगी का यही है कि मैं यहाँ पर जितना करूँ वो कम है।
आपका मैंने समझने की कोशिश की आपके परिवार का जुड़ाव, लेकिन यहाँ पर और भी लोगों का, क्योंकि यहाँ पर अच्छे बड़े कार्यक्रम होते हैं जब विशेष तिथियाँ होती है हनुमान जी की, तो किस तरह से लोग यहाँ पर जुड़े?
सब आदमी लोग के प्रोग्राम के अंदर हजारों आदमी की भीड़ होती है, नेता वेता सब मतलब हजारों आदमी आते हैं। जो भी अपना मन से यहाँ आता है तो उसका इच्छा पूरा होता है। और यहाँ ढाणियों के सब आदमी अभी तो लगाव ही बहुत मंदिर का ज़्यादा पड़ गया और हम हमारा भी कुछ जोश कुछ चल रहा है कि यहाँ राम दरबार हमारा अखल रहा कि यहाँ पर जब बालाजी का मंदिर है तो राम दरबार होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, मैंने अभी एक दो दिन पहले ही यहाँ पर जो शिलान्यास यहाँ पर किया गया है, यहाँ पर शुरू किया राम दरबार मंदिर का, तो वो प्रेरणा कैसे जगी?
वो तो हमारे ऑटोमेटिक हमारा वाइफ का मतलब कि हमको हम लोग दोनों खाली यही है कि मंदिर के लिए क्या कर सकते हैं जितना भी हो सके। और मेरे पास उतना कोई पैसा नहीं है, मैं एकदम सिंपल आदमी हूँ। दिमाग में है कि बालाजी का मंदिर है तो बालाजी के पास में राम दरबार होना ज़रूरी है और इसलिए राम दरबार का सोचा है। तो तेरह तारीख का हम लोग ये शिलान्यास किया है और जल्दी से जल्दी ये काम दो चार दिन में ही चालू हो गया। और ये कम से कम रामनवमी पर कम से कम ये मतलब उद्घाटन मूर्ति का प्राण प्रतिष्ठा करने का विचार है।
मिंगणा में खेजड़ी वाले बालाजी मंदिर के परिसर का दृश्य है। आप कहाँ से, थोड़ा परिचय बताएं।
मैं मिंगणा गांव से ही हूँ। यहाँ मेरा खेत है।
नाम क्या है आपका?
मेरा नाम प्रहलाद है। मैं बचपन से मतलब सात साल का था तब बालाजी के मंदिर में यहाँ मेरे काकोजी है रमेश जी, उन्होंने ये मंदिर का नींव दिया था। उसी टाइम से मैं आज अड़तीस साल का हो गया। अभी मंदिर में उसी हिसाब से मैं कर रहा हूँ। डूंगर बालाजी की मूर्ति है, उस उसी हिसाब से यहाँ ही ये मूर्ति है।
डूंगर बालाजी के मंदिर के स्वरूप में ही इसको तैयार किया गया है। और भी भक्तगण हैं, आपका परिचय क्या है?
मेरा नाम गोवर्धन लाल स्वामी है, सुजानगढ़ निवासी, और यहाँ अपना खेती बाड़ी का काम है और सुजानगढ़ में डेयरी का काम भी है।
अच्छा, दूध दूध डेयरी का आप काम करते हैं। तो यहाँ इस मंदिर से आप पहली बार आए हैं, बार बार आए हैं, किस तरह से?
नहीं, हमेशा आते रहते हैं और भगवान बालाजी महाराज की प्रेरणा से मैं यहाँ पे आता रहता हूँ और दर्शन करता रहता हूँ और जागरण वगैरह वहाँ प्रोग्राम होता है उसमें भी नियमित आता रहता हूँ।
हनुमान जी महाराज की ज्योत ली जा रही है।